आज की या वीडियो आप सभी छात्रों के लिए बहुत ही महत्पुढ होने वाली क्योंकि आज किस वीडियो में बात करेंगे BA, BSC, BCOM के फस्ट एर के फस्ट समेस्टर के छात्र है जिनको कल परसो है फिर आने वाले दिनों में परिच्छा देनी है एक अनिवार प्रस्णपत्र की जिसका नाम है को करिकुलर सबजेक्ट इसको बोलते है फूड निट्रेशन एंड हाइजन फूड निट्रेशन एंड हाइजन एक अनिवार प्रस्णपत्र है जिसकी परिच्छा आप सभी छात्रों को देने ही देने एक तरीके से एक कंपल्स सरी सब्जेक्ट होता है और इसकी जो परिच्छा है वो अब्जेक्टिव बेस पे होती यानि कि बहुत भी किल्पिय प्रश्ण आते हैं एक क्वेश्चन नहीता चार आफ़न नहीता है जो फ बताएंगे और साथ साथ में एक 800 एंसर वाली पीडिया भी हम आपको देंगे जिसमें से लगबग लगबग प्रश्ण आएंगे और जो आपका जो चार यूनिट में डिवाइड है अहार यूं पोसड की अउधाना फे जुड़ा कोश्चन आएंगे पोसक तत्तो अस्थो पोस्ट में से जुड़े कोश्चन आएंगे 100 दिवसी पोसर फे जुड़े कोश्चन आएंगे समुदाइक स्वास्त एयुम अवधाना इन ही चार यूनिट फे जुड़े कोश्चन आपको देखने को बिलेंगे अलग कहीं बाहर से कोश्च नहीं आएगा ठीक है आज किस वीडियो का पहला प्रशन है कि आहार जो आप खाना खाते ठीक है आयोजन के समय किस बात का अध्यान रखना चाहिए ठीक है आहार आयोजन के समय किस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए मौसम का या फिर पाक प्रणाली का या फिर परिवार के फदस्यों की रुचियों क सभी का तो आपके जानकारी के लिताःई जब हाँर का ओजिन होता है थिक है यानि कि बनने के process में होता है तो आपको सभी मौसम का विधान 나와 होता है पाक जो यहनि फट्टने की प्रणाली होती है इसलिक है इसलिए तर्स्में तो सभी हो जांएगा एट है इसली को ध्यान को ब्रभावित में वाला प्रमुक कारक या फिर प्रमुक तत्तु कौन है इनाप सुनों में से ठीक है तो इसमें जो चाहिए उत्तर हो जाएगा बहुत ही महात्पूर्ण है आप सभी के लिए ध्यान रखेंगे वह आयनी की उमर जिसको बोलते हैं ठीक है अगला क्वेश्चन की आहार अयोजन क प्रवावित करने वाला तत्तु कौन सा नहीं उपड़ था कि तत्तु नहीं है तो यह है अध्यन किसी चीज़ के बारे मॐ जानकारी लेन अध्यन करना तिक है अगला प्रश्ण है खाना खाने में चालेंगे ना पापड लेंगे खाना तो खाना होता जो आप लोग सब्सक्राइब और चपाति यानि कि कुछ खाने वाला चीज जो आपके पॉष्टिक तत्तों हो जिसमें वह लेना चाहिए यह नहीं कि पकोड़े ले रहे हैं हलुआ ले तो नास्ते हो गए अगला प्रस्ण है कि भाईः परिवार के भोजन का अफ्तर निरभर रहता है तो परिवार का जो भोजन होता है किसी भी परिवार का वो किस पर निर्भर रहता है ठीक है तो यहां पर बहुत फारे आपसे ने भोजन के लिए प्रतंधन होना चाहिए यह तभी भोजन मन पाएगा ठीक है ग्रहेडी की पाक कला के कला के पूर्ण यान हो चाहिए जो घर में ग्रहेडी है महिला है उसको खाना पकाने आना हम आपको जो यह अनिवार प्रश्ण पत्र है बहुत किल प्रश्ण आएंगे आपकी पतिछा में तो इसमें हमें आपको एक बहुत ही अच्छी ट्रिक बताने वाला हूं जो कि आपको साइध नहीं मालूम होगी अगर आप वो trick follow करेंगे तो अगर आप उस प्रशनका उत्तर भी नहीं जानकारी रहेगी या फिर अभी तक आपने भी नहीं पढ़ाई की है इसी वीडियो को देखकर आप एक्जाम की तयारी कर रहे हैं दो वीडियो देखके तो आपके लिए रामबार वीडियो होने वाली हम आपको एक बहुत ही बहुत दिन तरीका बताने वाला हूँ जिससे आप लोग अच्छे नंबर ला सकते हैं लेकिन इस वीडियो को अंतर तक देखते रहेगा हम आपको अभी बताएंगे कि कौन सी वो ट्रिक है क्योंकि वो मैंने देखा वो 100% working ट्रिक है और हमेशा काम करती है ठीक है उसको मैंने personally खुद देखाया और अजमाया भी ह प्रशन है कि उत्सों के लिए अहार नियूजन की समय रखना चाहिए मत्तब कि मालीज आपकी घर में कोई प्रोग्राम है शादी सादी का महुल समय चली रहा आप जानते हैं यह बहुत ही जरूरी हो गया इसलिए सही उत्तर भी होगा मटर पनीरी ठीक है बहुत बहुत लो लग चली रही है आप से जानते ही है ठीक है कोई बात नहीं आते ही में कुश्चन पर लिखा कि आहार आयोजन का क्या उद्देश है तो भाई आप जो खाते हैं जो आप खाना लेते हैं उसका जो उद्देश है वो मित्यब्ता तथा फादनों का सदुपियोग परिवार को पोश्चे का मुस्तंतुलित अहार प्रदाण करना यही होता अहार आयोजन मतलब कि अहार की स्टार्टिंग या बोल सकते हैं ठीक है आयोजन प्रबंध करना यह सब होता इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ए और बी दोनों क्योंकि ये दोनों आप संसरी है पहला दूसरा भी अगला क्वेश्चन के रहा कि इनमें से कौन सा अहार आयोजन को प्रभावित करने वाला तक तो नहीं है ठीक है याद रखेंगे बहुत ही महादपोर्ट प्रश्ण वह अध्यन अगला की आहार आयोजन के समय निम्न में से किस बात का ध्यान रखना चाहिए ठीक है तो उस अगर आपको कलमाल अहार आइफ होजन करना नहीं पतार प्रबंध करना नहीं पता है खालदा दियुकत तो बनाया जाससकता स्वाधिस्ट जेनके भऱोजन चाहना सकते हैं आहार को पूस्टिक भी बना सकते हैं विजित यानि के बहुत सारी प्रकार की भी बना सकते हैं इस लिए सभी हो जाएगा डिनम्बर इनुमे से सभी कौन-कौन को तयार करने वाला प्रमुकतत्तु है तो क्यों हो जाएक आप से अप सब्सक्रण इसकों नापने आप डिख लोग सकते हैं त्टिक है और अगला प्रस्ने ने से कौन सा अहार नियोजन की प्रिकरिया का चरण है यह इग्नोर कर सकते हैं और अगला भी महात्पूर्ण ने इसको भी इग्नोर कर सकते हैं अगला की आहार नियोजन को बेवहारिक रूप देने का सबसे सरल उपाय कौन सा है यह महात्पूर्ण इसको ध्यान रखेंगे ठीक अगला प्रस्ण है कि इतुम सा अहार नियोजन का उद्डेश यह महत्त। इसको भी-धार्ण रखेंगे हैं ऑला कि नीचे वाला कि कृष्चन का मतलब ही है ठीक है तो इसका सही हो जाएगे इन में से सभी और अहार नियोजन का उद्देश ये वाला प्रस्ण का सहुत्तर हो जाएगा आपसे नंबर पोस्टिक रुची कर तथा विविता आहार उपलब्द करना ठीक है ये हो गया आहार नियोजन का उद्देश और इन में से कौन सा उद्देश है वो हो जाएगा ये सभी ठीक है अगला कि दैनिक आहार म प्रतिनिधुत्त होने की अफ्थित में क्या होता है तो इन आपस्टरों में से जो सही उत्तर हो जाएगा वह सभी क्यों कि भाई डैनिक आहार यानि कि जो आपका रोज्द का खाना भोजन है ठीक है उसके समो के भोज़ परदार्थ यानि कि खाने वाले प्रतार्थ जो है उसमें प्रतिनिद्ध होने की इस्थित में अहार में बिजिता लाई जाती यानि की बहुत तरीकी की अलग अलग टाइप की खाना बनाया जाते है भोजन और अगला अप्शन है कि ग्रहणी को ज्यादा फोच बिचार तता गण्णा नहीं करनी पड़ती है संतुलित अहार उपलब्ध हो जाता है ठीक है तो इसलिए सही उत्तर हो जाएगे इनमें से सभी ठीक है अगला प्रशन है कि संतुलित यों पौश्टिक अहार के लिए आवस्चक है बहुत ही महात्पूर्ण प्रशन याद रखेंगे अहार नियोजन बहुत ही आवस्चक है ठीक है एक पौश्टिक भोजन के लिए या फिर अहार के लिए अगला की अहार में विभिन्नता लाने का अर्थ क्या है यह महानद पोड़ भाई इस राफ चलिए ताकि हमारा जो भोजन है जो हमारी सब्जी है जो हमारा खाना वो अच्छे से जा दिन तक चलता रहे मतलब कि पैसे हर्ची तो पैसे सी मिलती ठीक है न तो बजट आपको बनाना पड़ेगा और बेक्ट की रुची क्या है यह नहीं कि आपने कुछ भी की मात्रा इस प्रकार लेनी चाहिए कि समस्त पॉश्टिक जो पॉश्टिक तत्त होते उन भोजब पदार्थों द्वारा उप्यूक्त मात्र में भोजब में सम्मिलित या फिर इंकिलूड किये जाए तो इसे क्या कहते है इस प्रोसेस को याद रखेंगे इस प्रोसेस के क सिध्धान्त है यह भी महत्पूर्ण प्रश्ण है तो अहार नियोजांगा जो सिध्धान्त है वो समय के बज़त करना टीक परिवार की फदस्त की रूची अहार का समय निश्ची तो इसलिए उपरे को में से सभी हो जाएगा ठीक है सही उत्तर अगला की दूद से बने अगला की खांट की सभी हां वाले तरफ से मुझे इस बात को ध्यान लकिकर की समूझट सभी सभी हो ठीक है पंचम सष्ट और सब्तम समों बनाएगे जैसे कि एक्जामपल के लिए परदी से दिया गया दूतिय समों यह इसी महा का है ठीक है खादपरदात के समों साथ होते हैं इसमें से दूतिय है और चठा नंबर का है ठीक है और अगला प्रशन है कि हमें सबसे सीगर उर्ज लगा नहीं देते हैं बोतल वाला ठीक क्या कि सबसे ज़्यादा मिल जाती है अगली है कि सब्जी भाजी किन भोजपरदार्थों कि स्रेड़ी में आते हैं वाट इमाहतपूर प्रश्ण है इसमें जो सम्पूर आहार इसको इन आप्सनों में से लिगिए हलाकि अगर इस त को सब्सक्राइब कर दो कि याद रखेंगे तो अगला कि भोजन में उर्जा का फाधन क्या है तो भोजन उर्जा को जो साधन और वह कार्भो हाइट्रेट यह बहुत इमाच मोड प्रशन याद रखेंगे त्टिक है अगला प्रश्ण भाहिया आप सभी के प्रस्तुत है कि सबस्कराद दने समस्थ पौशकाद के समने ऑइन है वह पांच के हैं खाला कि वैसे साथ होते हैं और इस कंपनी ने फिर इंगतन और नाय जे फिर्नि ने पांच्ông ही आ anlat हुँ एक प्रश्ण करने को उत्तर देजाए आफ से नमर कौंसा हो जोएगए नमडर कियो कि आ चुम्हाजी यहां आज च्छूटे उपर नहीं निकल आते क्यों सोड़ सब्सक्राइब राजुंस्वाइब पायाइब भितामिन बिटामिन ए की कमी से कौन सा रोग हो जाता जैसे कि आपकी सरील में माले जए बिटामिन एक कमी चुêtsक है तो उससे कभी यह लच्छन दिन में भी दिखाए देता है थोड़ा अगर अंधेरा तो आपको बहुत ही अच्छे तरीके से नहीं दिखेगा तो अगर आपको बोलते नहीं कि आपको रताउंधी हो गई तो आप समझ जाएगा कि आपके अंदर बिटामिन एक कमी है तभी आपको यह रोग होगा है या फिर ऐसे हो सकता है कि कोई बोल देख बिटामिन एक कमी ही तो आप समझ जाएगा कि रताउंधी में लच्छन है ठीक है तो चलिए अगले प्रश्चन के और बढ़ते हैं अगला प्रशन है कि बिटामिन सी पाया जाता है किसमें आउले में आ योडेन यानी नमक की कमी से कौन सा रोग होता है आप सब जानते हैं कि गेंगा होता है जो कि गले के पास होता है कहा है घृम्पिटामिन सुक्त कोटके क्या है अग्या से दिख से रहे दिखाना निन नाया है टीक है तो यह सब पितामिन स्वार्वधिक आवस्चिक हैं जौ की है ऒसे द्यादा किसे चीज़ के लिए आवस्चिक होता बहुत ही महात्पूर्ट प्रिष्ण याद रखेंगे मंद मतलब की कम हो जाती है कि तो इस प्रिष्ण का सहीधत्र हो जाएगा आपसे नमर बिटामिन के इस को आपको जर्णल नालज मिल लगे तो आपको जीवन में जो आप नहीं जानते हैं उनकी जानगारी मिल लेए या आपके परिष्णा के लिए तो महात्पूर हैं फोस्टियन लेकिन आप सभी के जर्णल नालेज्च के लिए वैशर भी आपको आना चाही कि कौन से विटामिन से कौन सा कमी क् OMT रोग होने पर कौन से बिटामिन की कमी होती है और बेसिक जानकारी आपको मिल रहिए तो इस प्राशना प्रस्तुत रेक्ठी रोज्री इक प्रकार का रोग होता है ओर इसका मतलब कि कैसे दिखता है कि हमाई यह रोग हो गया तो वह अफ्त बेकरत होने को PLAY नहीं कमी से जो रोग होता है बहुत सबीन प्रशन है याद रखेंग विटामिन C की कमई से होता है ठीक है uh next question की कार्बोहाइड़्डेट किंतत उसे मिलकर बना होता है बहुतarti महाद कॉपस्न ने इभी यह कार्बन डाय आफ़ी तथा आफ़ी जन से मिलकर बना होता है कार्बो हाइडरेट जान रखेंगे शुक्रोज की प्राप्त का साधन कौन सा है तो शुक्रोज प्राप्त करने का मुख्य साधने बहुत ही महात्मूर्ट प्रस्णा याद रखेंगे आप सबीक एक्जाम के आफ़ी नंबर बहुत ही मात्मूर्ण नाइट्रोजन ठीक है अगला की इस्टार्च की प्राप्त का साधन कौन सा है इन आफ़ी तो इस्टार्च का जो सफ्फे जदा मिलता है वो जड़ और बीजों से मिलता है इसलिए उत्तर हो जाएगा कौन सा भी नंबर पेंड़ से उत्तर होगा अगला की वह कौन सी सरकरा है जिसका मनुष सरीर में पौशड के रूप में कोई महत्तु नहीं है ठीक है मतलब कि उसका महत्तु है ही नहीं तो इन आफ़ी नंबर बी ठीक है स्लिव लोज अगला की कार्बोहाइट प्राप्त के सरकरा युक्तपदार्थ है कर्बोहाइट को प्राप्त करने के लिए सरकरा युक्तपदार्थ कौन सा इन आफसरों में से ठीक है तो वो है सककर्चिनी जिसको बोलते है ठीक है सी नंबर से उत्तर होगा प्रोटीन का प्रमुख कार क्या है बहुत ही हाई लेबल का बहुत ही कौमन कोश्चिन आपको आ है इन आफसरों से ठीक है बहुत ही उड़ता मातर पर से ठीक है जिसकी रोटिया भनते थी को te सरकरा कहते हैं महाध परने के अग्नोर करेंगे समाने तोर पर मने prevention याद रखेंगे समाने तौर पर मनुसे के अंदर रक्त में गुलु कोच की जो मात्रा होनी चाहिए गुलु कोच थि जाए याद राखेंगे इस प्राशन का सही उतर आप कमेंट में बताइए चेली आप सभी तो वैसे तो होती है सतर से सो लेकिन इसमें कोई सतर से सव आला आपशन नहीं है ठीक है इफली अगर यही आप दे सब्सक्राइब कर्दान करना यह इसका प्रमुख का रहे हैं तो वह सरीर को उड़जा प्रदान करना यह इसका प्रमुख का रहे हैं वनुख प्रमुख को रहे हैं अगला की निन्वी में से कौंसा कार्बो हटेट wyp का वर्ग है तो तम परने से इक्रिणोर कर सकते हैं हुए कार्बोरिये क्राइट की किस अंग में जाता है तो इस बात को ध्यान नहीं कि यह माहत्पूर्ण प्रश्च को जाता है चोंती आतमी कहांपर चोटी या चो ती चोटी बड़ी आत फुना होगा तो उसमें चोटी आतमी जाता है ठीक है अगला कि निमें किसे सरल्तम तो याद रखेंगे उसको माणा जाता है moosa टिक है से एकउरिट को कौन वार कार्बूर्ट हाड़र है अधिकता कपरिडाम है तो याद रखेंगे आप सब एक सब्सक्राइब तरह अगला प्रश्ण भी यहां पर वसा किसे बनता है इस बात को ध्यान रखेंगे जो वसा है वह कारबन टिक कारबन और हाइडोजन और आख्रीजन से बनता है ठीक है और वसा सरीर में किस रूप में जमा रहता है यह भी महात्पूर्ण प्रश्ण ने तो को बता है अगला के प्रोटीन नाम चल्पर अनिक द्वारा प्रुश्द की यहां गया था, बहुत ही महात्पूर्ण प्रश्ण याद रखेंगे प्रूस्द की अगया था, इक प्रमोग भिद्वान और भिज्ञानिक इन्हीं के द्वारः सब्से पहले प्रोटीन द्वन नाम है वह प्रस्तावित क्या गया था बहुत ही कोमन कोश्चन याद रखेंगे व्लज जगत से प्राप्त-भोज पढ़ने वाले प्रोटेन को क्या कहते हैं ठीक है तो उसको कहते हैं प्राणित प्रोटेन अगला एक निनम्हों मेंगा आवस्यक कौन सा है याद रखेंगे जिन में से जो प्रोटीन का आवस्च जो अवयो है वो है हाइडोजन कार्बन और नाइटोजन इसलिए से उत्र जिन नंबर हो जाएगा इसमें से सभी या फिर उपरोक्त में से सभी q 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 सबसे अधी क्या पैया जाता अपसे प्रोटीन होती यहां पर फारीर का कितना है प्रहणा निदी से जान कदड़ाता है तो यह है औरज है टीकहर होला है दूद में प्रोटीन के रूप में क्या होती पछली आप सभी बताईए क्या होती सुछें जहां प्रोटीन की जरुत सबसे अधिक किसे होती है सबसे अधिक होती है प्रोटीन प्राप्त के उत्तम साधन कौन से तो यह सभी साधन है जिन में से अधिक मातरा में मिलता है अगला हैसे वनस्षपती जगत में प्राप्त का वनस्षपती जबते हैं यह बोलागो को मालूम होगा सब्सक्राइब करना होता है लेकिन अधिक मातर में क्या पाया जाता है प्रोटीन की कमी से कौन सा सब्सक्राइब करना करना प्रोटीन इसलिए उत्तर हो जागा उपर्योक्त सभी अगला प्रोटीन के उपीयोगता यहां पर उत्तर प्रुष्टत है यहां पर लिखा कि रखता लुपाता कि खरिश्टत की कमी से होता है तो यह होता है लोहा की कमी से आइरन की कमी से सोडियम पर आप तिक अच्छा फ्रोट कौन है नमक से मिलता है सोडियम ठीक है अच्छी मात्रा में आइरन पर चार रूप मात्रा में पाया जाता है कि इसमें ठीक है प्रकत में पाया जाता है और कैल नहीं है यह बात करना है ठीक है सांद्र सोथ नहीं है ठीक है सांद्र सोथ पालक ठीक है आपको सब्सक्राइब को जो प्रिग्नेंट है जिस गर्भावस्ता के समय तो रूग हो जाता है जिसका नाम है तो आसा है आपकी जो पनताने कैसे हो रही उस पर रिपन्न करता ठीक है तो इस तरह बहुत सारे सारे यह हैं और उसके सामने यह पर उत्तर भी से लेक्ट है कि आपको सामान से क्या होता कॉष्ट करीब करीब मैंने 1500-200 questions वीडियो में included हैं ठीक है और question answer सहित हैं आप इनको तयार करके आप अपने exam दे सकते हैं ज्यादा मैं तो नहीं बोलूँगा कि यह question आएंगे लेकिन आपको कुछ ना कुछ जरूर हल्पी मिलेगी और बाकी एक वीडियो हमारे एक पीडियाप है मारे पास जिसमें असकरीब करीब 800 से भी अधिक question and answer हैं तो उसको हम provide करा देंगे लेकिन उसको हम provide उन्हीं चात्रों को कराएंगे जो अभी तक यहाँ वीडियो देख रहे हैं और जो चाहत हमें मैसेज करेंगे किसर हमें पीडियाप चाहिए food nutrition and hygiene का तो हम उनको provide करेंगे अधरवाज यह पीडियाप तो आपको मिली जाएगी टेलिग्राम और वाट्सअप पे कोई question है जरूर पूछे मिलते हैं आपको एकाउन नई वीडियो के साथ जब तक के लिए जहेंद